Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो इस वॉच को मैं लगभग तीन चार दिनों से यूज़ कर रहा हूं और आज इसका Review होने वाला है। और इस वॉच का नाम है Noise Sprint Smartwatch, जो कि HRX edition Smart watch है। और HRX का मतलब होता है कि जो ऋतिक रोशन की स्पोर्ट्स ब्रांड है उसके साथ कोलैब करके इस वॉच को लॉन्च किया है नॉइज़ ने। तो आज इसका डिटेल Review होने वाला है, इसमें क्या अच्छा है क्या बुरा है सब कुछ आप लोगों को बताने वाला हूँ। वीडियो एंड तक देखें और चैनल पर नए हैं तो भाई रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास दो बॉक्स है, एक तो मैं यूज़ कर रहा हूँ, बाकी दूसरे को आप लोगों के सामने अनबॉक्स करता हूँ। तो यहाँ पर कुछ इस तरह का बॉक्स मिल जाता है जहाँ पर वॉच की डिज़ाइन बनी हुई मिल जाती है और काफ़ी सारे फीचर्स मेंशन के हुए मिलते हैं। बाकी बॉक्स को ओपन करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले आपको वॉच मिल जाती है, उसके बाद एक चार्जिंग केबल, उसके बाद वारंटी कार्ड और नॉइस के स्टिकर्स मिल जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर यूज़र मैनुअल दी गई है। तो ये सारी चीज़ें बॉक्स में मिल जाती हैं। बाकी आते हैं वॉच की तरफ और इसको पेयर करना काफ़ी ईजी है, आप लोगों को पता है। और अगर आप लोगों को जानना है तो इस वाली वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। और इसमें नॉइस फिट ऐप का सपोर्ट मिल जाता है। बाकी इस वॉच में आपको सिंगल चिप का सपोर्ट मिलता है, तो आपको बस एक ही जगह पर पेयर करना है एप्लीकेशन में और कॉलिंग फीचर एक्टिवेट हो जाएगा, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और इसकी कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है और मुझे कोई भी इशू देखने को नहीं मिला। बाकी ऐप सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पर नॉइस फिट ऐप का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि आप लोगों को पता है कि काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है और आपको ढेर सारे फीचर्स उसमें मिल जाते हैं। और अगर आप लोगों को एप्लीकेशन के बारे में जानना है तो भी इस वाली वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। अब फोकस करते हैं वॉच पे। तो सबसे पहले इसकी बिल्ड और डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर इसकी डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है और काफ़ी स्लिक वॉच है। बाकी इसका साइज़ भी बहुत बड़ा नहीं है, तो पतली रिस्ट वाले भी इसको पहन सकते हैं, जो कि अच्छी बात है। और यहाँ पर आपको मेटल फ्रेम मिल जाते हैं और जो बैक पैनल है वो प्लास्टिक का दिया गया है, तो बिल्ड क्वालिटी भी इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और स्ट्राइप की बात करें तो यहाँ पर 22 एम एम का स्ट्राइप दिया गया है और इसमें आपको दो तरह के स्ट्राइप मिल जाते हैं। एक तो आपको इस तरह का स्पोर्टी लुक वाला स्ट्राइप मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे, और दूसरा आपको सिंपल सा स्ट्राइप मिल जाता है जो कि सिलिकॉन स्ट्राइप है और उसकी भी क्वालिटी अच्छी आपको मिल जाती है। और इस वॉच में आपको पांच कलर्स मिल जाते हैं, जेट ब्लैक और विंटेज ब्राउन में आपको इस तरह का सिंपल सा स्ट्राइप मिलता है, जबकि ग्रे ब्लू और एक्टिव ब्लैक में आपको इस तरह का स्पोर्टी लुक वाला स्ट्राइप मिल जाता है। तो बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन काफ़ी अच्छी है इस वॉच की। और यहाँ पर I P sixty seven की रेटिंग मिलती है, तो आप एक मीटर गहरे पानी तक इस वॉच को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर I P sixty eight होता तो बेहतर होता। अब आते हैं इस वॉच के डिस्प्ले की तरफ। तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी की टी एफ टी डिस्प्ले मिल जाती है, जिसका साइज़ है one point nine one inches का, जो कि काफ़ी बड़ी है। और यहाँ पर जो बेजल मिलते हैं काफ़ी कम मिलते हैं और आपको फुल डिस्प्ले मिल जाती है इसमें। बाकी यहाँ पर आपको 550 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है, तो डिस्प्ले काफ़ी ब्राइट है और आप आउटर में इसको यूज़ कर पाएंगे। तो डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी अच्छी आपको मिल जाती है इसमें। और इसका रेस्ट भी काफ़ी अच्छे से वर्क करता है, तो जैसे हैंड को ट्विस्ट करेंगे डिस्प्ले ऑन हो जाएगी। बाकी रही बात वॉच फेस की, तो यहाँ पर आपको बिल्ट इन फाइव वॉच फेस मिल जाते हैं वॉच में और यहाँ पर आप अपना फोटो लगा सकते हैं और क्वालिटी काफ़ी अच्छी आती है। बट यहाँ पर जो फोटो है वो थोड़ा सा स्ट्रेच हो जाता है और थोड़ा सा लंबा हो जाता है। एप्लीकेशन की बात करें तो वहाँ पर आपको सौ से भी ज़्यादा वॉच फेसेस का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पर आपको बस एक ही तरह की मेन्यू स्टाइल मिलती है इसमें। अब बात करते हैं इस वॉच के फीचर्स की, तो चलते हैं इसके मेन्यू में। तो सबसे पहले यहाँ पर नॉइज हेल्थ में जाएंगे तो यहाँ पर एक्टिविटी, जहाँ से आप एक्टिविटी रिकॉर्ड देख सकते हैं। उसके बाद हार्ट रेट, स्लीप ट्रैकिंग और ब्लड ऑक्सीजन का फीचर दिया गया है। उसके बाद स्पोर्ट में चलते हैं तो यहाँ पर आपको 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं, जिसमें आपको वॉकिंग, रनिंग, उसके बाद साइकिलिंग, स्किपिंग, बैडमिंटन, बास्केटबॉल, काफ़ी सारे मोड्स दिए गए इसमें। और एक्यूरेसी की बात हम लोग आगे करेंगे। उसके बाद मैसेजेस में जाएंगे तो यहाँ से नोटिफिकेशन देख सकते हैं और इसमें इंग्लिश के साथ साथ हिंदी का भी सपोर्ट मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद नॉइज़ बज में जाएंगे तो यहाँ पर आपको रिसेंट कॉल हो गया, उसके बाद डायल पैड और कॉन्टैक्ट्स का फीचर दिया गया है और इसमें आप अपने 8 कॉन्टैक्ट्स को सिंक कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर पेमेंट में जाएंगे तो यहाँ पर क्यूआर कोड को वॉच में स्टोर कर सकते हैं, जो कि सही है। उसके बाद यहाँ पर वेदर फोरकास्ट मिल जाता है, जहाँ पर आपको 7 दिन का वेदर शो हो जाता है। उसके बाद कैमरा कंट्रोल, म्यूजिक कंट्रोल और क्लॉक में चलते हैं तो यहाँ पर आपको स्टॉप वॉच, उसके बाद अलार्म और टाइमर का फीचर दिया गया है। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ से आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं और यहाँ पर आपको वॉइस असिस्टेंट का फीचर मिल जाता है, जो कि अच्छी बात है। उसके अलावा इस वॉच में आपको 2 गेम भी मिल जाते हैं जिसको खेलकर आप टाइम पास कर सकते हैं और पहला है फ्लॉपी बर्ड और दूसरा आपको हैमस्टर गेम मिल जाता है। बाकी लास्ट में चलते हैं तो यहाँ पर कैलकुलेटर का सपोर्ट भी दिया गया है, जो कि अच्छी बात है। और यहाँ पर आपको सेटिंग मिल जाती है। अब सेटिंग में चलते हैं तो यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद वाइब्रेशन एंड रिंग में जाएंगे तो यहाँ से मोड को सेट कर सकते हैं। आपको रिंग पे रखना है या फिर वाइब्रेशन पे रखना है, वो सब आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से ब्राइटनेस को सेट कर सकते हैं और यहाँ पर पासवर्ड लगाकर वॉच को लॉक करने का फीचर भी दिया गया है, जो कि सही है। उसके बाद अबाउट हो गया, पावर ऑफ, रीसेट, रीस्टार्ट, उसके बाद फाइंड फोन का फीचर मिल जाता है और यहाँ पर ऐप क्यूआर कोड मिल जाता है आपको। तो देखा जाए तो यहाँ पर आपको ढेर सारे फीचर्स मिल जाते हैं और सभी अच्छे से वर्क करते हैं। रही बात एक्यूरेसी की, तो यहाँ पर इस वॉच की एक्यूरेसी भी काफ़ी अच्छी है और मुझे कोई भी इशू देखने को नहीं मिला। सबसे पहले इसके पेडोमीटर की बात करें तो यहाँ पर मैंने 100 स्टेप्स लिए और इसने 103 काउंट किए। उसके बाद मैंने उसी को कंटिन्यू किया और 200 स्टेप्स लिए और इसने 200 काउंट किए। तो इसका जो स्टेप काउंटर है वो काफ़ी अच्छे से वर्क करता है और एक्यूरेट है। हार्ट रेट की बात करें तो इसका हार्ट रेट भी काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट है और मैंने इसको ऑक्सीमीटर से कंपेयर किया तो देख सकते हैं जो रीडिंग आ रही है काफ़ी हद तक मैच कर रही है और जैसे जैसे ऑक्सीमीटर में बीपीएम बढ़ रहा है वैसे वैसे वॉच में भी बढ़ रहा है। तो हार्ट रेट आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। और एसपीओ की बात करें तो यहाँ पर अलग से रेड लाइट सेंसर भी दिया गया है और इसकी भी रीडिंग काफ़ी हद तक एक्यूरेट आती है। बट आप लोगों को पता है कि एसपीओ उतना रिलायबल नहीं होता है। रही बात स्लीप ट्रैकिंग की, तो यहाँ पर इसकी स्लीप की एक्यूरेसी मुझे बस ओके लगी। तो ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी है इस वॉच की। और ये कॉलिंग वॉच है तो इसमें बिल्ट इन माइक्रोफोन और स्पीकर मिल जाता है और स्पीकर की क्वालिटी काफ़ी तगड़ी है, लाउड है और क्रिस्प है, तो आराम से आप इससे बात कर सकते हैं। बाकी जब कॉल आता है तो आप कॉल को कट कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं और यहाँ पर कॉल स्विच का फीचर भी मिल जाता है, जो कि अच्छी बात है। बाकी स्पीकर की क्वालिटी मैं आप लोगों को सुना देता हूँ।
एयरटेल में आपका स्वागत है। एयरटेल 5G प्लस अब लाइव है।
तो स्पीकर आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है इसमें। और यूआई की बात करें तो यहाँ पर इसका यूआई काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है और ज़रा भी लैग नहीं करता है। जैसे कि ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पर नोटिफिकेशन शो हो जाती है। उसके बाद नीचे से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको कंट्रोल सेंटर दिया गया है। लेफ्ट से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको शॉर्टकट फीचर्स मिल जाते हैं। बाकी राइट से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको मेन्यू मिल जाती है जहाँ पर सारे फीचर्स दिए गए हैं। और डिस्प्ले पर टैप करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं।
बाकी बटन को प्रेस करेंगे तो डिस्प्ले ऑफ और ऑन कर सकते हैं। तो इस तरह का सिंपल सा यूआई है और अच्छे से वर्क करता है। और बैटरी बैकअप की बात करें तो यहाँ पर इसका बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है और आपको अप टू फोर डेज का बैटरी बैकअप मिलने वाला है, क्योंकि इसमें सिंगल चिप का सपोर्ट मिलता है और इसकी वजह से इसका बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा आपको मिल जाएगा इसमें। अब आते हैं वर्डिक्ट पे क्या इस वॉच को लेना चाहिए या नहीं। तो इसका जो लॉन्च प्राइस था वो था दो हज़ार और अभी इसका प्राइस हो गया है इक्कीस सौ निन्यानवे रुपये। तो बाईस सौ में देखा जाए तो अच्छी वॉच है, बुरी नहीं है। यहाँ पर आपको अच्छे खासे फीचर्स मिल जाते हैं, एक्यूरेसी काफ़ी तगड़ी है और नॉइस जैसी ब्रांड्स आती है तो आप लोग टेस्ट कर सकते हैं इस पर। तो वॉच काफ़ी बढ़िया है। बाकी कमी की बात करें तो यहाँ पर कुछ कमी भी है, जैसे कि यहाँ पर I P sixty seven की रेटिंग मिलती है जो कि I P sixty eight होना चाहिए था। और दूसरी कमी की बात करें तो यहाँ पर इसकी स्लीप ट्रैकिंग उतनी एक्यूरेट नहीं है। तो यही कुछ कमी है, बाकी ओवरऑल अच्छी वॉच है और आप लोग ले सकते हैं। तो अगर आप लोगों को लेना है तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर ले सकते हैं। और ये Amazon, मिंत्रा और नॉइस की वेबसाइट पर मिल जाएगी, तो आप लोगों की मर्जी जहाँ से चाहे ले सकते हैं। बाकी आप लोग बताइए आप लोगों को वॉच कैसी लगी, मुझे तो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। और इसका जो एक्टिव ब्लैक है ये मुझे ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि यहाँ पर जो स्ट्राइप मिलता है ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी का मिलता है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके जाना और चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखें, बाय।